Hello dear students, welcome in Microtech channel. तो आज हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं about the RISC and CISC machine. RISC machine क्या होती है एंड CISC मशीन क्या होती है। RISC को यदि डिफाइन करना है तो हमने यहाँ पर डेफिनेशन लिख रखी है RISC की और CISC की। Mu C with small instruction set, यदि माइक्रो कंट्रोलर में जो है स्मॉल इंस्ट्रक्शन सेट यूज होती हैं तब उसको बोलते हैं RISC. RISC मीन्स है reduce instruction set computer machine. तो यहाँ पर जो है आपका RISC की डेफिनेशन ये है और CISC की है mu C with complex instruction set. यदि कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट यूज किए जाते हैं तो are known as CISC, C I S C means complex instruction set machine. तो इसमें डिफरेंस क्या है दोनों में, यहाँ पर हमने टेबल में सजाया हुआ है सब कुछ कि कौन-कौन सी चीज़ों का डिफरेंस होता है RISC और CISC में। तो RISC में रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट का मतलब हमें समझना होगा, इसमें इंस्ट्रक्शन सेट <clears throat> जो है कम की गई हैं। कम कैसे की गई हैं कि इसमें इंस्ट्रक्शन सेट जैसे एक आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की इंस्ट्रक्शन। जैसे माइक्रोप्रोसेसर में एडिशन की इंस्ट्रक्शन होती है, ऐड होती है, सब्ट्रैक्शन के लिए सब होती है, मल्टीप्लिकेशन के लिए एम यू एल होती है और डिवीजन के लिए डी आई बी मान लेते हैं हम। ये इस तीन इंस्ट्रक्शन होती हैं। लेकिन यदि इस इंस्ट्रक्शन को रिड्यूस करना चाहें आप तो इनको हटा सकते हैं। कैसे? यदि एडिशन से हम एडिशन से हम मल्टीप्लिकेशन का काम करा सकते हैं। एडिशन से मल्टीप्लिकेशन का काम कैसे होते हैं? रिपीटिटिव एडिशन। यदि बार बार एडिशन करते रहेंगे, मान लीजिए वो कहते हैं से five into three into five करना है, तो फाइव को थ्री टाइम्स या तो three plus three plus three plus three plus three, इसको फाइव टाइम्स ऐड कर देंगे तब भी रिजल्ट आ जाएगा, या फाइव प्लस फाइव प्लस इसको ऐड कर देंगे तब भी रिजल्ट आ जाएगा। तो रिपीटिटिव एडिशन, बार बार एडिशन करते रहेंगे आप तो आपका मल्टीप्लिकेशन का काम हो जाएगा इसी एडिशन वाली इंस्ट्रक्शन से। और सब्ट्रैक्शन क्या करता है? सब्ट्रैक्शन से हमारा कौन सा काम हो जाएगा? सब्ट्रैक्शन से डिवीजन वाला काम हो जाएगा। मान लीजिए आप कह देते हैं एट अपॉन थ्री कह देते हैं, एट अपॉन थ्री करना है, तो हम मल्टी यदि डिवीजन की इंस्ट्रक्शन नहीं यूज करते हैं तो हम क्या करेंगे, किसी एक रजिस्टर में एट डाल लेंगे और दूसरे रजिस्टर में थ्री ऐड कर लेंगे। तो इसमें क्या होगा, रिपीटिटिव सब्ट्रैक्शन मीन्स एट में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे फाइव आएगा, फाइव में से अगेन थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे टू आएगा। अब टू कंपैरिजन करते रहेंगे तो ये छोटा हो गया है थ्री से, इसलिए टू टाइम्स डिवाइड हुआ है, टू टाइम्स सब्ट्रैक्शन हुआ है, इसलिए इसका आएगा टू, तो आएगा क्विसेंट, क्विसेंट कितना आएगा, क्विसेंट आएगा इसमें टू, और रिमाइंडर कितना आएगा इसमें, रिमाइंडर आएगा टू।
क्लियर है? तो हमने ये जो है रिपीटिटिव सब्ट्रैक्शन से हमने डिवीजन का भी काम कर लिया। तो अगर रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट हम यूज करते हैं तो हम सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन की इंस्ट्रक्शन लगा के ही हम एडिशन का काम कर सकते हैं और उसके बाद मल्टीप्लिकेशन का भी काम कर सकते हैं। इसमें रिड्यूस होगी, इसमें चार इंस्ट्रक्शन लगी थी, चार की जगह हमने दो ही इंस्ट्रक्शन से काम चला लिया। क्लियर है? तो उसको बोलते हैं रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट। इसमें क्या होगा, इसमें हो गया कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट। यदि आपने एक काम करने के लिए एक जो है कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन बना दी, टफ इंस्ट्रक्शन बना दी, जैसे मल्टीप्लाई करने वाली इंस्ट्रक्शन 8085 में और डिवाइड करने वाली इंस्ट्रक्शन, दोनों इंस्ट्रक्शन 8085 में नहीं थी, तो इसमें ये कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन होती है थोड़ी सी। कई जो है 8086 की बात करेंगे हम तो उसमें भी और कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट हो जाता है। और जब बड़ी इंस्ट्रक्शन को हम यूज करते हैं, जो इंस्ट्रक्शन बहुत टफ काम करती है, तो उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट। तो रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर इसको बोलेंगे, इसको CISC का कंपैरिजन करेंगे तो टेबल भर बनानी है। और कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट हमने फुल फॉर्म लिखा है पहले पॉइंट में। सेकंड में देखेंगे फ्यू इंस्ट्रक्शंस, जब इसमें रिड्यूस इंस्ट्रक्शन हो गई है तो कुछ कम इंस्ट्रक्शन होगी, इसलिए फ्यू इंस्ट्रक्शंस, इसमें मोर इंस्ट्रक्शंस यूज होंगी। इसमें देखिए जैसे इसका एग्जांपल दिया हमने, इसमें जो है आपकी दो ही इंस्ट्रक्शन यूज हुई हैं, इसमें चार इंस्ट्रक्शन यूज हो सकती है यदि इस एग्जाम्पल को देखें तो। ठीक है। तो इसके बाद जब इंस्ट्रक्शन सेट फ्यू इंस्ट्रक्शन है तो फ्यू एड्रेसिंग मोड्स आएंगे। एड्रेसिंग मोड्स को क्या होता है, एड्रेसिंग मोड्स देखिए इंस्ट्रक्शन में दो चीजें होती हैं, एक ऑप कोड होता है, एक ऑपरेंड होता है। ऑप कोड बताया करता है कि which type operation to be perform, किस तरह का ऑपरेशन होता है, एडिशन होना है, सब्ट्रैक्शन होना है, मल्टीप्लिकेशन होना है, या डिवीजन होता है, या एंडेड होना है, या कंपेयर करना है, जो भी ऑपरेशन करना है ऑप कोड बताता है। लेकिन ऑपरेंड क्या बताता है, ऑपरेंड बताया करता है किस डेटा के साथ ऑपरेशन किया जाना है। जैसे ऐड ने बताया है कि ऐड कर देंगे, जैसे हमने कह दिया ऐड, ऐड, ऐड करने में इसने ये ऑप कोड है, सी, ओ, सॉरी, ओ, हाँ ऑप कोड है, और इसने सिर्फ इतना ही बताया कि एडिशन का काम होगा, और हमने यहाँ पर लिख दिया बी, तो इसका मतलब हुआ बी के कंटेंट्स को अक्यूमुलेटर के डेटा के साथ ऐड करना है, ये बता रहा है ऑपरेंड। क्लियर है। तो ऑपरेंड के रिप्रेजेंटेशन के तरीकों को हम एड्रेसिंग मोड्स बोलते हैं। जब इसमें फ्यू इंस्ट्रक्शन सेट यूज हुई है तो फ्यू एड्रेसिंग मोड्स भी आएगा, इसमें मोर इंस्ट्रक्शन सेट हुई तो मोर, मोर एड्रेसिंग मोड्स, इसमें एड्रेसिंग मोड्स ज़्यादा होंगे, इसमें एड्रेसिंग मोड्स कम होंगे। इसके बाद आता है फिक्स्ड, फिक्स्ड फॉर्मेट इंस्ट्रक्शन। जो RISC जो होता है उसमें इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट जो भी होता है वो फिक्स होता है, उसको चेंज नहीं करते हैं आप। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें वेरिएबल फॉर्मेट इंस्ट्रक्शन होता है। इसमें कौन सा होता है, वेरिएबल फॉर्मेट इंस्ट्रक्शन होता है। ये फोर हो गए हैं आपके।
फोर इसमें फिक्स्ड इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट जो होता है ऑपकोड ऑपरेंड वो बिल्कुल फिक्स होता है, लेकिन इसमें वेरिएबल होता है, इसमें हम चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर वेरिएशन का मतलब क्या है, जैसे ए डबल डी है, ए डबल डी है तो ऐड के लिए हम ए डी आई भी यूज करते हैं, add immediately, immediate addressing mode का आ गया एग्जाम्पल। इसके बाद इसी में ए डी सी भी यूज करते हैं हम, A D C, A D C add with carry, तो इसका फॉर्मेट एडिशन का ही फॉर्मेट चेंज हो रहा है। A add with carry, A A A C I add immediately with carry, तो ये फॉर्मेट इंस्ट्रक्शन के एडिशन का ही फॉर्मेट क्या हो रहे हैं, बार बार चेंज हो रहा है। तो इसमें क्या होता है, इसमें फिक्स होता है, लेकिन इसमें इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट क्या होता है, ऑपरेशंस के अकॉर्डिंग उसी इंस्ट्रक्शन को के फॉर्मेट को थोड़ी थोड़ी चेंज करके भी हम यूज करते हैं। इसके बाद आता है instruction executed by hardware. RISC में जो है आपका इंस्ट्रक्शन का जो एग्जीक्यूशन होता है वो हार्डवेयर के थ्रू होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, instruction executed by micro programs. Micro programs के थ्रू छोटे प्रोग्राम लिखे जाते हैं, micro programs means mini programs लिखे जाते हैं जो उस प्रोग्राम के थ्रू इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन होता है। हाई पाइपलाइन, इसमें हाईली पाइपलाइन क्यों होती है, इसमें हाई पाइपलाइनिंग क्या होती है? पाइपलाइनिंग मीन्स होता है कि मेमोरी में जब प्रोग्राम हम लिख, माइक्रो प्रोसेसर में जब प्रोग्राम लिखते हैं या माइक्रो कंट्रोलर में जब प्रोग्राम लिखते हैं तो पूरा प्रोग्राम मेमोरी में स्टोर हो जाता है, लेकिन मेमोरी से, मेमोरी से अगर एक साथ कई इंस्ट्रक्शंस के बंच को, बंच को उठा के लाते हैं और एक साथ फैच कर लेते हैं अगर, तो उसको क्या बोलेंगे, पाइपलाइनिंग। पाइपलाइनिंग में क्या होता है, देखिए इंस्ट्रक्शन क्यू होती थी 8086 में, याद करिए आप, 8086 में पाइपलाइनिंग हुआ करती है, इंस्ट्रक्शन क्यू होती है 6 बाइट लॉन्ग हुआ करती थी। 6 बाइट लॉन्ग का मतलब क्या होता है कि एक इंस्ट्रक्शन की length maximum instruction 6 byte long थी 8086 में, इसलिए इंस्ट्रक्शन क्यू 6 बाइट लॉन्ग बनाई गई थी। इंस्ट्रक्शन क्यू से क्या फायदा हुआ था कि जो है 6 इंस्ट्रक्शन के मेमोरी लोकेशन से डेटा को, प्रोग्राम को 6 मेमोरी लोकेशन से डेटा को उठा के एक साथ इंस्ट्रक्शन क्यू में स्टोर कर लेता था। इससे क्या फायदा होता था, अब एग्जीक्यूशन यूनिट को, बीआईयू थी bus interface unit, execution unit, execution unit को जब भी चाहिए उसको वहीं पर बीआईयू से, इंस्ट्रक्शन क्यू से तुरंत डेटा उठाएगा, एग्जीक्यूशन करता चला जाएगा और उसी टाइम ड्यूरेशन में ही इंस्ट्रक्शंस की फैचिंग होती रहती है। मतलब दोनों काम साइमल्टेनियसली चलते हैं इंस्ट्रक्शन क्यू से। और इंस्ट्रक्शन क्यू में क्या होता है, जो इंस्ट्रक्शन जिस क्रम में लिखी गई है, फर्स्ट नंबर पर ए है तो पहले ए आएगी, सेकंड नंबर वाली सेकंड पर, थर्ड वाली थर्ड पर, फोर्थ लास्ट वाली लास्ट पर रहेगी। और इंस्ट्रक्शन क्यू में जो पाइपलाइनिंग यूज की जाती है वो first in first out principle पर काम करती है। तो इस RISC में जो है हाईली पाइपलाइन यूज किया जाता है और इसमें क्या होता है, पाइपलाइनिंग जो है थोड़ी सा कम होता है, इसमें पाइपलाइनिंग की जो है जो है क्या होता है, लेस होता है इसमें। इसके बाद आता है आपका सिक्स्थ हो गया, सेवन, सेवेंथ पर आए complexity is in the कंपाइलर। कंपाइलर जो होता है, इसका जो कंपाइल करता है फाइल को, उसमें कॉम्प्लेक्सिटी है। Complexity in the micro program. इसमें जब माइक्रो प्रोग्राम बनाया था तो इसमें जो है माइक्रो प्रोग्राम की ही कॉम्प्लेक्स होता। इसमें कॉम्प्लेक्सिटी किसमें होती है? इसमें कंपाइलर में होती है। इसमें कंपाइलर यूज किया जाता है। इसमें माइक्रो प्रोग्राम के थ्रू ही प्रोग्राम एग्जीक्यूशन किया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका जो है इंस्ट्रक्शन टेक्स वन और टू साइकिल्स। मतलब कोई ऑपरेशन करना है या तो एक साइकिल्स में ही वो काम कंप्लीट कर लेगा या फिर टू साइकिल्स में लगेंगे उसको। लेकिन इसमें ज़्यादा जो है मल्टीपल साइकिल्स लगती हैं। CISC में जो है मल्टीपल साइकिल्स लगती हैं किसी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूशन करने के लिए। क्लियर है? तो इसमें कम लगती हैं, या तो वन साइकिल लगेगी या टू साइकिल्स। इसमें वन और टू से भी ज़्यादा साइकिल्स लग सकती हैं इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूशंस में। लेस रजिस्टर, देखिए यहाँ पर लेस रजिस्टर और इसमें लिखा है मोर रजिस्टर्स। लेस रजिस्टर्स मीन्स क्या होगा आपका कि इसमें कम रजिस्टर्स यूज किए गए हैं, RISC में कम रजिस्टर्स यूज किए गए हैं, और इसमें जब रजिस्टर्स कम यूज किए गए हैं इसका मतलब number of register micro controller में या माइक्रो प्रोसेसर में कम लगे हैं। जो भी हम प्रोग्राम का डेटा स्टोर करेंगे फिर हमें मेमोरी का ही यूज करना पड़ेगा मोस्टली। जब मेमोरी का यूज करना पड़ेगा तो हमें फिर रैम मेमोरी, वो हम अपने प्रोग्राम को जो स्टोर करते हैं रैम में स्टोर करते हैं। जब लेस रजिस्टर्स हैं तो जो रजिस्टर्स कम हैं उतना ही डेटा मेमोरी में स्टोर करना पड़ेगा, इसलिए मोर रैम। जब रजिस्टर्स कम होंगे सिस्टम में, माइक्रो प्रोसेसर माइक्रो कंट्रोलर में जब रजिस्टर्स कम यूज होंगे उसके इंटरनल स्ट्रक्चर में, तो मोर रैम चाहिए। और इसमें क्या है, नंबर ऑफ रजिस्टर्स ज़्यादा हैं तो लेस, लेस क्या चाहिए, रैम चाहिए। फिर इसमें ये दोनों चीज़ें एक साथ हमने कवर की क्योंकि दोनों का बहुत अच्छे से रिलेशन है। नंबर ऑफ रजिस्टर सिस्टम में कम है तो मेमोरी ज़्यादा लगेगी, और यदि नंबर ऑफ रजिस्टर ज़्यादा लगेगा तो मेमोरी कम लगेगी। कौन सी मेमोरी की बात हो रही है, प्रोग्राम मेमोरी की नहीं, सिर्फ रैम मेमोरी की, रैंडम एक्सेस मेमोरी की। नंबर टेंथ पर आता है आपका, ये भी हो गया। इसके बाद आता है टेंथ पर मोर रजिस्टर बैंक्स। जैसे सिस्टम में बैंक होती हैं, बैंक, बैंक मीन्स होता है नंबर ऑफ रजिस्टर्स के ग्रुप को ही हम बैंक बोलते हैं। और बैंक का मतलब क्या, जैसा डेटा उसमें स्टोर करेंगे वैसा ही डेटा वो वापस करेंगे। इसको बैंक नाम क्यों दे दिया, जैसे बैंक में लॉकर में हम कोई सामान रख के आते हैं तो जैसा हम सामान रखते हैं बिल्कुल वैसा ही सामान हमें वापस मिलता है बैंक से, इसलिए इसको बैंक बोलते हैं लॉकर में, इसलिए इसको बैंक्स बोला गया है। इसमें मोर रजिस्टर बैंक्स होती हैं और इसमें जो है सिंगल रजिस्टर बैंक होती है। क्लियर है। इसके बाद आते हैं हम लो कॉस्ट और हाई कॉस्ट। ये तो आपको समझ में ही आ गया है, जब इसमें रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट हुई है तो इसकी कॉस्ट कम होगी, इसकी कॉस्ट ज़्यादा होगी। इसके बाद क्या है, नंबर ट्वेल्व पर ओनली लोड और स्टोर। लोड का मतलब क्या है, देखिए दो वर्ड यूज होते हैं माइक्रो प्रोसेसर में, या माइक्रो कंट्रोलर में। एक होता है लोड करना, एक होता है स्टोर करना। दोनों की बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट होना चाहिए हमारे कि लोड करने का मतलब होता है यदि मेमोरी से डेटा माइक्रो प्रोसेसर के किसी भी जगह पर आ रहा है, किसी भी रजिस्टर्स में डेटा आ रहा है तो वो लोड हो रहा है। और स्टोर होने का मतलब क्या है, माइक्रो प्रोसेसर से डेटा जा रहा है या माइक्रो कंट्रोलर से डेटा जा रहा है, कहाँ जा रहा है, मेमोरी में जा रहा है, तो वो क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है। जैसे जब ट्रक में सामान रखा जाता है तो उसको बोलते हैं लोड हो रहा है, लोडिंग हो रही है। जब ट्रक से सामान उतरता है और कहीं रखते हैं, किसी भी रूम में कहीं पर भी किसी भी जगह पर रखते हैं तो उसको बोलते हैं स्टोर हो रहा है। तो लोड होने का मतलब दिमाग में एकदम क्लियरली सेट होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी इंस्ट्रक्शन या ऑपरेशन फंस जाएंगे यदि इन दोनों वर्डों में कंफ्यूजन होगा आपको। लोड का मतलब सिस्टम में आ रहा डेटा, स्टोर का मतलब मेमोरी में जा रहा, बस इतनी सी बात है। तो only load oblique store, load हो चाहे स्टोर हो, instructions are use to memory access. तो मेमोरी को एसेस करने के लिए जो है कौन सा यूज हो रहा है, मेमोरी का एसेस होता है लोड और स्टोर करने के लिए। लेकिन इसमें क्या होता है, CISC में क्या होता है, ध्यान रखिए। देखिए मेमोरी एसेस का मतलब क्या होता है, मेमोरी से लेना देना, मेमोरी से लेना देना। एसेस का मतलब होता है मेमोरी में डेटा जा रहा है या मेमोरी में आ रहा है, दोनों सिस्टम को मिला के एक एसेस वर्ड यूज हुआ है। एसेस हो रहा है, डेटा का लेना देना हो रहा है, जो भी हो रहा है। स्टोर हो रहा है अगर तो मेमोरी में जा रहा है डेटा, लोड हो रहा है तो मेमोरी से डेटा आ रहा है, म्यूपी में आ रहा है, माइक्रो प्रोसेसर में आ रहा है या माइक्रो कंट्रोलर में आ रहा है। और स्टोर हो रहा है तो म्यूपी या म्यूसी से डेटा मेमोरी में जा रहा है, स्टोर हो रहा है। क्लियर, ये वर्ड बहुत अच्छे से तैयार होना। मेमोरी एसेस, इसमें भी यही होता है, लेकिन थोड़ी सा चेंज है। इन एडिशन टू लोड और स्टोर इंस्ट्रक्शन मेमोरी एसेस, जो इसमें लिखा था बिल्कुल यहां तक बिल्कुल वही बात है। Is possible with others instructions also, ये दूसरी इंस्ट्रक्शन से मेमोरी से डेटा का लेना देना हो सकता है, एसेस हो सकता है। अदर्स इंस्ट्रक्शन से भी मेमोरी का क्या हो सकता है, एसेस हो सकता है। लास्ट वन है ए आर एम। कौन कौन से एग्जाम्पल, ए आर एम जो होता है, एम आई पी एस होता है, स्पार्क होता है, microchip P I C one eight F eight seven X, ये नंबर है इसका। और ये सब में क्या होता है, RISC इंस्ट्रक्शन सेट का यूज किया जाता है। और इसमें क्या होता है, यहाँ पर माइक्रो कंट्रोलर जैसे eight zero five one micro controller जो आपके सिलेबस में बहुत अच्छे से होता है, मोस्टली यही वाला जो है किसमें रखा जाता है, आपके है जो है सिलेबस में रखा जाता है। एजुकेशन जो है बीटेक हो या एमटेक, किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, किसी भी जो है कॉलेज में हो, कहीं पर भी हो, ये सिलेबस जरूर रखा जाता है। तो eight zero five one micro controller, eight bit का माइक्रो कंट्रोलर होता है और इसमें CISC इंस्ट्रक्शन सेट का यूज किया गया है। कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट होती है। कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट में क्या होता है, बहुत हाई लेवल की इंस्ट्रक्शंस होती हैं। और इसमें क्या होता है, छोटे छोटे प्रोग्राम बना के हर एक ऑपरेशन को करने के लिए, जैसे वॉशिंग मशीन में है, वॉशिंग मशीन में जो है चार तरह के कपड़े धुलने हैं अगर, तो चार तरह के कपड़े धुलने हैं, जैसे कॉटन का कपड़ा धुलना है, जैसे जो बहुत गंदे कपड़े, डर्टी कपड़े, भारी कपड़े हैं आपके, ठीक है ना, वूलन कपड़े धुलने हैं आपको, जो भी कपड़े धुलने हैं उसके लिए चार प्रोग्राम बना के स्टोर कर दिए गए हैं किसमें, माइक्रो कंट्रोलर में, और उसको लगा दिया है वॉशिंग मशीन के अंदर। जो वॉशिंग मशीन के अंदर जो है इलेक्ट्रॉनिक पार्ट जो लगा है, जो चिप लगी है, वो है माइक्रो कंट्रोलर, जिससे कपड़े धुलते हैं। अब जो भी आप बटन पुश कर देंगे, सिंपल सिंपल बनाया गया कीबोर्ड, जो भी बटन आप पुश कर देंगे उसमें लिखा रहेगा कॉटन के कपड़े धुलने। कॉटन के कपड़े को पुश कर दिया तो कॉटन के कपड़े धुलने वाला प्रोग्राम एग्जीक्यूशन चल जाएगा। पूरी मशीन का जो पूरा स्ट्रक्चर होता है, पूरा ढांचा होता है, जो समझ रहे हैं, जो असेंबल किया वो पूरा ढांचा होता है वॉशिंग मशीन में कपड़े धुलने के लिए, उसके बेस से लेके बॉडी से लेके जो है पानी आने के लिए जाने के लिए जो भी सिस्टम टैंक होता है जिसमें कपड़े होते हैं धुले जाते हैं, वो सब चीज़ों के ढांचा को क्या बोलते हैं, एम्बेडेड सिस्टम को एम्बेडेड सिस्टम बोलते हैं। एम्बेडेड सिस्टम भी एग्जाम्पल है किसका, माइक्रो कंट्रोलर का भी वॉशिंग मशीन एग्जाम्पल है, और एम्बेडेड सिस्टम की भी, भी वॉशिंग मशीन का ही एग्जाम्पल है। दोनों एग्जाम्पल एक चीज के कैसे हो सकते हैं? माइक्रो कंट्रोलर में जो चिप लगी है वो माइक्रो कंट्रोलर है, माइक्रो कंट्रोलर में किसी स्पेसिफिक टास्क को कंप्लीट करने के लिए डिजाइन किया जाता है। जैसे माइक्रो कंट्रोलर में माइक्रो प्रोसेसर लगा होगा, बड़े कंफ्यूजन होता है यहाँ पर, ठीक है ना। माइक्रो प्रोसेसर में माइक्रो कंट्रोलर लगा हुआ, लेकिन माइक्रो प्रोसेसर बड़ा है, माइक्रो कंट्रोलर छोटा है, और माइक्रो कंट्रोलर में माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ, बात फंस गई। जब उसमें वो छोटा है तो उसमें कैसे हो सकता है? अब माइक्रो कंट्रोलर और माइक एम्बेडेड सिस्टम में तो एम्बेडेड सिस्टम बड़ा है, माइक्रो कंट्रोलर छोटा है क्योंकि वो चिप है, लेकिन इनमें कंफ्यूजन <laughs> बहुत होता है। क्या होता है तो माइक्रो प्रोसेसर जैसे होता है बहुत सारे काम करने की क्षमता रखता है, फुल माइक्रो प्रोसेसर लगाया जाता है। लेकिन माइक्रो कंट्रोलर में माइक्रो प्रोसेसर जो है स्पेसिफिक टास्क को कंप्लीट करने के लिए सिर्फ उतना ही पोर्शन लगाया जाता है, सिर्फ ये काम कर दे, कपड़ा धुल दे। क्लियर है ना। यदि आपको वीडियो प्लेयर चलाना तो उसमें उतना ही लगाया जाता है, वीडियो चलाया जाए। लेकिन अगर माइक्रो प्रोसेसर पूरा लगा दिया जाए तो वो कपड़े धुलने का भी काम कर रहा है, वो माइक्रोवेव ओवन की तरह भी काम करवा सकते हैं हम उससे, किसी भी मशीन को कंट्रोल कर सकते हैं, किसी भी सिग्न किसी भी चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, जो है स्टेपर मोटर उसको भी कंट्रोल कर सकते हैं आप, तो वो होता है। तो एट जीरो फाइव वन होता है, इंटेल इंटेल 8080 में भी RISC होता है, और तो मोटोरोला 6800 जो बना था उसमें भी कौन सा यूज होता है, यहाँ पर जो है CISC यूज किया जाता है। तो ये तो था कंपैरिजन के पॉइंट थे, इतने पॉइंट आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए। इसके कंपैरिजन में RISC और CISC में डेफिनेशन पूछे तो ये लिख सकते हैं आप, और नहीं तो अधिकतर मोस्टली जो है इन दोनों का डिफरेंस पूछा जाता है, compare the RISC and CISC क्या होता है। क्लियर है? तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। Okay, thank you, thank you.